लेते हैं। यहाँ पे हमें कुछ फोटोशॉप में एक डिज़ाइन या कुछ भी हमें बनाना है जो हमें शोकेस करना है या कुछ भी दिखाने के लिए। तो यहाँ से मैं गया, यहाँ पे मान लो कुछ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं ये है, या यहाँ पे हम कस्टम डिज़ाइन 1000 बाय 1000 का ले लेते हैं और इसको बनाना है हमें, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने किया क्रिएट, अब ये क्रिएट हो गया हमारा। अब यहाँ से हमने कोई डिज़ाइन मान लो बनाना है, डिज़ाइन कुछ भी हो सकता है, कैसा भी डिज़ाइन मिल सकता है, ठीक है। या मान लो पोस्ट डिज़ाइन कर दी मैंने यहाँ पे। अब देखो ये बहुत सारे यहाँ पे मिल जाएंगे डिज़ाइन बनाने के लिए, जैसे ये है, ये है, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पे डिज़ाइन हमारे को बनाने के लिए मिलेंगे। तो किस तरीके से बनाना है ये थोड़ा देख लेते हैं। अब मान लो कुछ भी हो सकता है, कोई सा भी एक डिज़ाइन, तो मैं यहाँ पे ये वाला ले लेता हूँ, काफ़ी सही लग रहा है। अब ये एज it is बनाना है या कुछ क्रिएटिव भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि यही हो, अपने दिमाग से भी हमें बनाना हो सकता है। तो अभी हम फ़िलहाल इसको बनाते हैं। तो यहाँ से हमने क्या किया, हमने सबसे पहले जाना है, ये हमारे पास कुछ रेक्टेंगल है, ठीक है। बेस जो होता है वो रखना है, क्या रखना है, बेस का कलर, मान लो बेस का कलर मैंने इसको रखा। अब देखो ये साइड से कॉर्नर्स जो हैं घूमे हुए आ रहे हैं, तो हमें घूमे हुए नहीं चाहिए, उसके लिए हमने यहाँ पे 0 कर लेना है, ठीक है, 0, तब ये सही आएगा। तो इसके लिए हमने क्या है, यहाँ से 0 कॉर्नर्स कर लिए यहाँ पे, और ये अब खींचूंगा तो ये बिल्कुल सही कॉर्नर्स आएंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने कॉर्नर्स रख लिए, मान लो ये पूरा सेलेक्ट करके ये। अब 1000 बाय 1000 का मैंने रखा है, 1000 बाय 80, इसको भी 80 कर देंगे, ये 80, ठीक है। अब ये सेंटर कर देते हैं थोड़ा, ये सेंटर हो गया। इसको रीनेम भी कर सकते हैं यहाँ से क्लिक करके बेस, ये मैंने बेस कर दिया।
सर सेंटर कहाँ से होता है सर?
सेंटर बस पकड़ के यहाँ से इसको करोगे, ये इस तरीके से घूमेगा और कहीं भी सेंटर कर सकते हो। जैसे ये मेरे को सेंटर करना है, ये यहाँ पे सेंटर लिखा हुआ आ जाएगा। देखो जैसे करूँगा ना मैं, ये देखो बिल्कुल सेंटर आ गया। इस समय ये बिल्कुल सेंटर है, ठीक है। 0 0 आ रखा है, दोनों ऊपर नीचे 0 था, ठीक है। जब सब जगह 0 आ जाएगा तो वो सेंटर है, ठीक है। ये लिखा हुआ यहाँ पे दिखा देगा कि ये कितनी मूव हो रखा है। तो ये इस समय सेंटर है। यहाँ से कलर चेंज करना है, मान लो यहाँ से मेरे को कलर चाहिए वाइट, ये वाइट कलर आ गया। अब यहाँ से हमने एक डिज़ाइन या कुछ भी पैटर्न बनाना है तो वो हम यहाँ से कई चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मेरे को पैटर्न थोड़ा सा यहाँ पे अलग चाहिए, मैं सेम पैटर्न भी बना सकता हूँ यहाँ से। इसके लिए पेन टूल यूज़ करना पड़ेगा, न्यू लेयर क्रिएट करो, पेन टूल से यहाँ से बनाना पड़ेगा। अब पेन टूल यहाँ पे सबसे पहले यूज़ किया यहाँ पे, ठीक है, ये मैंने यूज़ किया, इसके बाद ये यूज़ किया, इसके बाद यहाँ पे यूज़ किया। तो ये पेन टूल यूज़ होते हैं, ठीक है। अब पेन टूल में आता है एक पेन का जो होता है वो रोटेशन यूज़ होती है, ठीक है। जैसे ये फ्री जो है हमारा फ्री फॉर्म पेन टूल है, ठीक है। फ्री फॉर्म में यहाँ पे क्या है, ये जब यूज़ करोगे ना तो ये फ्री फॉर्म यहाँ पे यूज़ होगी, ठीक है। जैसे देखो ये किधर भी कैसे भी यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पे अगर मेरे को यूज़ करना है, मान लो ये फ्री फॉर्म है, ये यहाँ से गया, ये यहाँ से यूज़ किया, ये इस तरीके से, तो ये इस तरीके से काम करता है, ठीक है। यहाँ से मैंने कलर फिल किया, मान लो सॉलिड ऑरेंज, तो ये फ्री फॉर्म हो गई है, ठीक है। ये फ्री फॉर्म वाला काम है। अब यहाँ पे मैंने वापस लेयर यूज़ करी, क्रिएट करी। यहाँ से अब मैं यूज़ करूँगा दूसरा पेन टूल भी है, यहाँ पे कई सारे पेन टूल है, जैसे ये कर्व पेन टूल। अब ये कर्व पेन टूल काफ़ी सही है। यहाँ से क्या करता है, ये इस तरीके से जैसे ही करोगे तो ये देखोगे कि ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक एंकर पॉइंट बन के आएगा ऑल्ट के साथ। जब ऑल्ट के साथ करोगे ना तो ये चीज़ यहाँ से ऑल्ट के साथ यूज़ करना है, ठीक है। जैसे ही यूज़ करोगे ये देखोगे बिल्कुल घूम जाएगा। यहाँ से अगर मैं इसको सिलेक्ट करके करता हूँ और यहाँ से इसको एंकर पॉइंट पे लाता हूँ इस तरीके से, तो ये सेंटर में इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया, यहाँ से यूज़ किया, यहाँ से यूज़ किया, यहाँ से इस तरीके से, ठीक है। अब ये पूरा डिज़ाइन यहाँ पे देख सकते हो, ये इस तरीके से बन के रेडी होगा। तो यहाँ से हमने यूज़ किया, इसको थोड़ा सा मूव किया ऊपर की साइड, ठीक है, लगभग लगभग इस तरीके से, ठीक है। ये यहाँ से इस तरीके से मूव किया, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ से मैंने इसको घुमा के हल्का सा, क्योंकि यहाँ तक चाहिए, ये आ गया, ठीक है। अब इसमें मैंने ऑरेंज कलर कर दिया, मान लो सॉलिड ऑरेंज कलर, ठीक है। ये हमारा हो गया एक डिज़ाइन। अब ये बन गया। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, इसके ऊपर यहाँ पे गए हमने, यहाँ से हमने ले लिया सर्कल, सर्कल आ जाता है यहाँ पे, सेलेक्ट करोगे लेफ्ट तो यहाँ पे सर्कल आ गया। यहाँ पे सेंटर में करना है, 100 100 रखना है हमें, ठीक है, 100 बाय 100, ठीक है, बिल्कुल सर्कल आएगा। तो ये बिल्कुल ऑरेंज सर्कल 100 बाय 100 पे आ गया, ठीक है। अब इसी को हमने क्या कर लेना है, सबसे पहले कंट्रोल टी करके स्केल बढ़ा देना है, बिना कुछ भी पकड़े, बस स्केल यहाँ से ये देख सकते हो स्केल यहाँ से इतना रखना है, ये हो गया। अब इसके बाद एक और यहाँ पे यूज़ करना है सर्कल, एक और ले लिया। अब इसको कर सकते हो यहाँ पे वाइट, वाइट मैंने नाम दे दिया। वाइट क्यों दिया? क्योंकि इसका कलर यहाँ पे वाइट ही रखना है मुझे। यहाँ पे सेलेक्ट किया मैंने, वाइट कलर यूज़ कर दिया, ये हो गया। अब ये वाला जो सर्कल है इसको कंट्रोल टी करके इससे छोटा कर दो जो ऊपर वाला है, तो ये देखो ये बिल्कुल यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा। इन दोनों को सर्कल को यहाँ पे पकड़ के सेंटर कर लेना है, ये बिल्कुल सेंटर हो गया, ठीक है। अब यहाँ से ये चीज़ होने के बाद इसमें डिज़ाइन अपने अकॉर्डिंग भी बदलाव हो सकते हैं, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा सा और छोटा कर सकता हूँ या बाहर वाले को और बढ़ा सकता हूँ, ठीक है। मान लो ये बड़ा करना है तो ये इस तरीके से बड़ा हो जाएगा। ये दोनों हो गए, इसको सेंटर कर लेना है, सेंटर हो गए। अब यहाँ से मैंने कहा कि मेरे को वाइट वाले में थोड़े से डिज़ाइन और चेंज करना है। यहाँ पे मैंने स्ट्रोक है, स्ट्रोक मैंने ऑरेंज डाली, तो ये देखोगे इस साइड भी यहाँ पे राउंड शेप में आ गया है, ठीक है, ये आ गया है। अब इसकी थिकनेस यहाँ पे बढ़ानी है तो मैं यहाँ से ज़्यादा भी कर सकता हूँ, कम भी कर सकता हूँ। ये देखोगे पैटर्न डिज़ाइन जो है चेंज हो गया है, ठीक है, बदलाव हो गया है, ठीक है। यहाँ पे हमने चेंज कर दिया, डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज कर दिया, तो ये चीज़ भी कर सकते हो। मान लो यहाँ से मेरे को कम करना है थोड़ा सा, ठीक है, और ये इस तरीके से बनाना है, तो ये इस तरीके से क्रिएटिव थोड़ा सा रखना है। तो ये हो गया हमारा। अब आता है अगला, यहाँ पे मेरे को चीज़ें अपने जो भी है उससे रिलेटेड लगानी है। तो मैं यहाँ पे गया, मैंने यहाँ पे इमेज मेरे पास ऑलरेडी पड़ी है, तो मैं इमेज जो भी लोगो या जो भी कुछ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं इमेज हो सकती है, फ़ोटो हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ से हमने मूव किया, यहाँ पे मैंने रख दिया। अब इसको स्केल थोड़ा सा छोटा किया और यहाँ पे इस साइड ये लिख के यहाँ पे कर दिया। अब यहाँ पे हमने डाला नेम लिखा, यहाँ पे फॉन्ट में कोई सा भी फॉन्ट यूज़ कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे sculpt ये मैंने लिख दिया। अब यहाँ से मेरे को पता है कि ये ब्लैक में ही चलेगा, ठीक है, और ये ब्लैक में इसका फॉन्ट का साइज़ मैंने 16 कर दिया। 16 से भी बढ़ा सकते हो, 48 भी कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो 36 कर दिया मैंने। यहाँ पे गए, यहाँ पे हमने फॉन्ट लिख के ये डन, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब ये होने के बाद या तो इसको फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। मान लो फॉन्ट में सेलेक्ट किया, यहाँ पे इस साइड मूव करोगे तो ये नीचे से इस साइड मूव हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास मूव में यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे हैं, ठीक है, फॉन्ट्स वगैरह यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कुछ डाउनलोड भी कर सकते हैं फॉन्ट्स, ठीक है। और यहाँ पे डाउनलोड कैसे करने हैं फॉन्ट वो भी मैं अभी बता देता हूँ।
ये फॉन्ट्स हैं, ठीक है, अलग अलग फॉन्ट्स हैं, ठीक है। कोई सा भी यहाँ पे अगर हमें नहीं अच्छा लग रहा तो यहाँ से जाना है, कोई भी फॉन्ट यहाँ पे फ्री फॉन्ट्स, ठीक है, डाले तो ये फॉन्ट्स के लिए निकल के आता है। यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे फॉन्ट्स हैं, ठीक है। अब ये देख सकते हैं, ये फॉन्ट्स कोई से भी यूज़ कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे ये फॉन्ट्स हैं, ठीक है, स्टाइलिश फॉन्ट्स हैं, अलग अलग फॉन्ट्स हैं, ये भी फॉन्ट है। फॉन्ट फैब्रिक करके भी यहाँ से हमारे पास मिल जाएंगे फॉन्ट्स, अलग अलग फॉन्ट्स यहाँ पे कोई से भी देख सकते हैं। जैसे मेरे को कुछ अच्छा सा यहाँ पे फॉन्ट चाहिए इस टाइप का, ठीक है, थिकनेस के अकॉर्डिंग, और यहाँ पर ये चाहिए, अलग अलग फॉन्ट्स यहाँ पे मिल जाएंगे। तो हम फॉन्ट्स देख सकते हैं जो भी हमें चाहिए। तो मैं यहाँ से फॉन्ट्स कोई सा भी यूज़ कर सकता हूँ और डाउनलोड कर सकता हूँ, ठीक है। ये भी यहाँ पे फॉन्ट्स हैं, तो ये फॉन्ट्स यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। फ्री पॉपअप फॉन्ट्स हैं, ये यहाँ पे मिल जाएंगे फॉन्ट्स, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे मैंने लिखा राउंड, फ्री फॉन्ट राउंड, ठीक है, राउंडेड फॉन्ट मतलब साइड मूव किया। अब देखो ये इस तरीके से लिखा आ गया है। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, यहाँ पे हमें चाहिए कि इसमें जो लिखा है इसको थोड़ा सा और थोड़ा सा सही कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे सही करने के लिए यहाँ पे हम बीच में कलर्स ऐड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने यूज़ करा ZBrush को, मैं थोड़ा सा ऑरेंज कर देता हूँ ये, ठीक है, हो गया डन। यहाँ से इसको एंटर किया, ये आ गया। यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके सेंटर कर दिया, कंट्रोल टी करके यहाँ से इसको हल्का सा बढ़ा दिया, ठीक है, ये आ गया। यहाँ पे इसने हमने ये लिख दिया। अब नीचे की साइड 2024, ठीक है, ये हो गया। इसको यहाँ पे ऑरेंज कलर कर दिया, सेम कलर, कंट्रोल टी, यहाँ से इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया, ये भी हो गया। नीचे हमने लिखा, ठीक है, यहाँ से हम कुछ भी लिख सकते हैं। अभी फिलहाल मैं फिलहाल के लिए नीचे ज्वाइन now, ठीक है, ये हो गया। अब नीचे हमने ये चीज़ कर दी। अब इसमें हमने क्या कर लेना है, ये चीज़ करने के बाद यहाँ से हमने एक लिया सर्कल, ठीक है, इसको यहाँ से ये चीज़ यूज़ कर लेनी है और यहाँ से हमने इसको ऑफ किया और कलर यहाँ पे इसका हम थोड़ा सा डार्क में रखेंगे, लेकिन ब्लैक की डार्क, फुल डार्क नहीं। ये कौन सा कलर होगा मैं बताता हूँ। यहाँ से हमने सेलेक्ट किया, अगर हम डायरेक्टली यहाँ से इसके कॉर्नर्स 50% कर देंगे, 50% राउंड। अब ये राउंड हो गया, कॉर्नर जैसे राउंड हुआ ये हो गया। ये होने के बाद यहाँ से हमने क्या कर लेना है, सेलेक्ट किया, कलर में गए, यहाँ पे कलर में ग्रे कलर, ठीक है, ग्रे कलर ले लिया, इसको सेलेक्ट किया, ओके किया, ये हो गया। अब यहाँ से नीचे गए, जॉइन वाले को ऊपर, पापा पापा हेलो गेट खोल दो, हाँ यहाँ से हम ऊपर गए, सॉरी थोड़ा सा वो, ठीक है, यहाँ से ऊपर गए, इसको ऊपर कर दिया। अब देखो ये वाइट पे ना मतलब कॉम्बिनेशन सही नहीं आ रहा, कॉम्बिनेशन ठीक नहीं आ रहा। अब इसको क्या करना है, यहाँ से ओल्ड सेलेक्ट किया, यहाँ से वाइट किया, ये हो गया, ये वाइट हो गया। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद इसको सेलेक्ट किया, यहाँ से इसको सेंटर किया, ये डन, ठीक है, इतनी चीज होगी। देखो ये वाइट में ज़्यादा ठीक लग रहा है, ऑरेंज में उतना उस पर सही नहीं लगेगा। तो कॉम्बिनेशन भी हमें ध्यान रखना है बनाते वक्त कि कॉम्बिनेशन हमारा सही हो, ठीक है। ये हो गया डन, ये हो गया डन, ये हो गया डन। अब नीचे हमने क्या कर लिखना है, जो भी हमारा कंटेंट है, जो भी हमारी चीज़ें हैं वो हम नीचे लिखेंगे। अब यहाँ से मैंने क्या किया, सबसे पहले ये चीज़ होगी, और यहाँ से हमारे पास कुछ भी जो भी हमने बना रखा है वो हम यहाँ पे ले आएंगे। अब जैसे मैं यहाँ पे मान लो कुछ रेंडर करके भी वो कर देता हूँ, ZBrush में गए, मैंने यहाँ से अपना ही जो मैंने बना रखा है उसको रेंडर करूँगा। अब रेंडर करने के लिए मैंने वही सेम चीज़ यूज़ करनी है, और की शॉट भी यूज़ कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन हमें बना के पर्सनल उसके लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो वो चीज़ मैं खुद के लिए बना रहा हूँ, तो हम किसी भी उसके लिए बनाएंगे तो वो चीज़ कर सकते हैं। यहाँ से सेलेक्ट करें, ठीक है, ये हो गया, इसमें टाइम लेगा थोड़ा सा, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। और मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा सेलेक्ट करके डायनेमिक ऑन की। अब देखो ये वही चीज़ प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो यहाँ से हमने क्रीज ऑन कर लेनी है फिलहाल। यहाँ से क्रीज की डायनेमिक ऑन किया, ठीक है, ये हो गया। यहाँ से इसको मैं कलर चेंज करके यहाँ पे सेलेक्ट किया मैंने मटेरियल, ये, ठीक है, ये वाला मैंने यूज़ किया। यहाँ पे इसको मैं रेंडर कर लूँगा, ठीक है, पर्सपेक्टिव व्यू में, ठीक है, ये रेंडर कर लेता हूँ, डन। ये हो गया रेंडर, ये थोड़ा टाइम लेगा। ये हो गया रेंडर। इसको फाइल एक्सपोर्ट कर ली, एक्सपोर्ट, यहाँ पे मैंने सेव कर दिया, ओके, ठीक है, ये हो गया डन, ये हो गया डन। अब इसको यहाँ से सेलेक्ट किया, ये हो गया select, move, create clipping mask, control T, यहाँ से शिफ्ट के साथ थोड़ा छोटा, शिफ्ट के बिना ही करना है, ठीक है, इमेज नहीं तो स्ट्रेच हो जाएगी। तो यहाँ से इसको हल्का सा थोड़ा सा छोटा किया, हल्का बढ़ा दिया, ठीक है, ये डन। अब ये चीज़ होगी, यहाँ से इतना बन गया है, ये डन। अब ये चीज़ होगी, थोड़ा सा यहाँ से अगर लगता है थोड़ा सा कंट्रोल टी, जैसे मैंने थोड़ा सा यहाँ से हल्का सा साइज इंक्रीज किया, ठीक है, और इसको शिफ्ट के साथ ही यहाँ से तीनों को पकड़ के सेंटर कर लेना है, ये सेंटर, ठीक है, और यहाँ से इसको पकड़ के थोड़ा सा साइड, और ये डन, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ से इतना होने के बाद नीचे हमने बाकी चीज़ें लिख लेनी है। जैसे मान लो मेरे को यहाँ पे कुछ और चीज़ें भी लिखनी है, तो मैं यहाँ से सेलेक्ट किया, यहाँ से मैंने यूज़ किया, कुछ मेरे पास पहले से ही लिखा हुआ है तो मैं वही यहाँ पे लिख लेता हूँ। यहाँ पे मैं गया अपने जहाँ पे मैंने लिख रखा है वो मैं जस्ट अभी देख के लिख लेता हूँ, उसी को कॉपी करके, क्योंकि बाकी चीज़ें लिखने के लिए क्या है कि फिर जो कंटेंट रहेगा वो अपने हिसाब से मैनेज करके लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं यहाँ से मैंने यूज़ किया तो मेरा पहला लिखा हुआ है वही मैंने यूज़ करके लिख दिया। इसको कलर को मैंने ब्लैक कर दिया और यहाँ पे इसको थोड़ा सा यहाँ से यूज़ करके कि ये यहाँ तक इतना लिखा रहे, ठीक है, या इतना थोड़ा सा मैंने इसको लिखा। इसके बाद यहाँ से इसको 36 से हटा के 24 कर दिया है और यहाँ से इसको थोड़ा सा मूव कर दिया है इस साइड, ठीक है, ये हो गया। तो ये हमने लिख दिया, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर मूव किया और यहाँ पे ये चीज़ लिखने के बाद इतना हो गया हमारा ख़त्म काम। अब यहाँ से इसका कलर थोड़ा चेंज कर देंगे। ये मैं यहाँ पे इस फॉन्ट में हल्का सा डार्क में यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, ये डन, ये चीज़ होगी। अब ये हो गया। अब नीचे हमारा नेक्स्ट आता है, हम क्या क्या चीज़ें हैं जो इसमें है, जैसे नंबर ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे मैंने नंबर लिखा और ऐड करके इसको चेंज किया। यहाँ पे फॉन्ट मैंने 36 किया और रेगुलर से हटा के बोल्ड, इसको नॉर्मल रखा और ये यहाँ से इस तरीके से। और जो हमारे पास कुछ इसके पार्ट्स पड़े हैं, जैसे ये मेरे को यहाँ पे ये रखना है शिफ्ट, बिना शिफ्ट के, यहाँ से इसको छोटा किया, ठीक है, इसको यहाँ पे रख दिया। इसके बाद इसको यहाँ पे, ये डन हो गया। इसके बाद यहाँ से कुछ और आइकन्स वगैरह चाहिए तो वो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। कहाँ पे मिलते हैं, ऑनलाइन जाओगे, यहाँ से जाके फ्री आइकन, ठीक है, सोशल, ठीक है, ये लिखना है, यहाँ से आ जाएगा। फर्स्ट वाले पे जाना है, किसी पे भी जाके यूज़ कर सकते हो, जैसे ये है, ठीक है, ये ऑटोमेटिकली यहाँ से डाउनलोड हो जाएंगे। जैसे क्लिक करोगे ये डाउनलोड कर सकते हो PNG में, फ्री डाउनलोड, इस तरीके से ये, ठीक है, ये मिल जाएगा। यहाँ से जाना है जहाँ पे फाइल सेव करनी है, जैसे मेरे को यहाँ पे करनी है तो मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। और यहाँ पे जितने भी चीज़ें हैं जो जो चाहिए वो यहाँ से डाउनलोड कर लेनी है। ये डाउनलोड हो गया, ठीक है, और ये डाउनलोड हो गया, ठीक है, सेम ही चीज़ मैं ले रहा हूँ और डन, ठीक है, ये हो गया। यहाँ से ये हो गया, ये डाउनलोड, ठीक है। ये चाहे तो कॉपी PNG भी कर सकते हो, तो यहाँ से डायरेक्टली यहाँ पे जाओगे वी करोगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा, पर पीछे क्या PNG नहीं आ पाता है, वो फिर हटाना पड़ता है, तो इसलिए मैं डायरेक्टली डाउनलोड किया, यहाँ पे लाए। उसके बाद इन सबको लाने के बाद यहाँ से इसको एक एक को छोटा कर लिया, इस तरीके से पकड़ के सभी को एक साथ, ठीक है। ये छोटे हो जाएंगे यहाँ से। इसके बाद नीचे जहाँ भी अपने को रखने, जैसे मेरे को यहाँ पे Facebook है, ये इधर, ये इधर और ये इधर, ठीक है। इन सबको पकड़ लेना है और YouTube से लेके Facebook तक सारी चीज़ें सेंटर और बीच में सेम गैप पे रख दिया है, ठीक है। कंट्रोल T, ये डन, ठीक है, ये चीज़ होगी। इसके बाद यहाँ से हमने यहाँ पे हमने चेक किया, यहाँ से हमने लिखा game, ठीक है, स्लैश VFX slash, ठीक है, स्लैश कैड,
हेलो सर, ये सभी कोर्स कराते हो क्या आप?
हाँ ठीक है, ये हो गया। यहाँ से थोड़ा सा नीचे हल्का सा थोड़ा सा घटाया और यहाँ से हमने लिखा ऊपर,
सर जो एनिमेशन है
हाँ,
तो इसमें भी यही होता है क्या, ये ZBrush वाला या कुछ अलग होता है
इसमें थोड़ी चीज़ें बदल जाती है, जैसे माया हो गया है और 5-6 सॉफ्टवेयर और आ जाते हैं।
इसमें?
हाँ, एनिमेशन
सर दोनों की फीस सेम है क्या अलग अलग है?
देखो चीज़ें क्या है बदल जाती है, जैसे मान लो अभी तुम बना रहे हो चीज़ें तो इसमें थोड़ी सी अलग बनेगी, ठीक है। इसमें चीज़ें बदल जाती है, इसमें एनिमेशन रिगिंग वगैरह आ जाती है, बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, तो ये रहता है। अब उसमें भी पर्टिकुलर एक पार्ट रहता है, तो अलग अलग चीज़ें बनती है, तो वो डिपेंड करता है क्या चीज़ सीखनी है, ठीक है। अब जैसे प्रीमियम प्रो है तो उसमें सिर्फ एडिटिंग वगैरह भी कर सकते हो, ठीक है। बाकी VFX के लिए सीखना है तो बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, कंपोजिशन आ जाती है और बहुत सारी चीज़ें, मतलब उसमें अलग अलग वर्क करना पड़ता है, तो ये चीज़ आती है।
यहाँ से हमने सेलेक्ट किया। अब ये जो मैंने बताया ये graphic designing का है, तो ये मैंने समझा दिया है, इसको एक बार कर लेना, इसको बनाने का ट्राई करना, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको हल्का सा जस्ट यूज़ किया ये, और इसका कलर चेंज किया यहाँ पे ये, ठीक है। अब ये बन के रेडी। अब इसको क्या कर लेना है, एक्सपोर्ट। अब चाहे तो मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, एक चीज़ और कर सकता हूँ, वो ये कि मैं थोड़ा सा ऐड ऑन करता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं गया और यहाँ से मैंने कॉपी किया, यहाँ से कॉपी किया और ये मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से मैंने इसको कलर थोड़ा सा ये यूज़ किया, ठीक है, ये कलर हो गया। यहाँ से मैंने इसको इस साइड मूव किया, ठीक है, ये डन। अब इसको फाइल को एक्सपोर्ट कर देते हैं, सेव एज, डी में रखा है मैंने, बाहर रखा है, यहाँ पे इसको इसमें रख दिया, ग्राफिक के नाम से सेव कर दिया मैंने फिलहाल, PSD file save as copy JPG, और यहाँ पे 4 मैंने नाम कर दिया और सेव कर दिया, ठीक है, ये हो गया डन।